यह हीट रजिस्टेंस टेप होती है दोस्तों यह टेप लगानी है आपको कहां लगानी है माइक के उपर सीखो ऐसा जो काम आए बिल्कुल फ्री बिट्टू सर से संसंग जय टू जार्ται,sunu चैंच करना ओसान होता दोस्तों मगर इस सेट में एक्षेशा मोबाल रिपेरिंग वाण लोगों कि यह सेट खोलने में बड़ाइव होता है इजी नहीं होता दोस्तों, खोलना इसको, तो आज मैं आपको इजी तरीके से खोलना बताऊंगा, सबसे पहले इसकी डिस्प्ले निकलती है, उसके बाद ये सेट खोलता है, तभी आप इसका चार्णी जैक चेंज कर पाओगे, अधरवाईस आप चेंज नहीं कर सकते जब त निकालने का तरीका आपको पतायता हूं, बैक कवर खोल लीजिए, पर मेरा सर्विस सेंटर है, वहाँ पर दोस्तों कई और शोब भी है, तो कई बंदों से सैटी नहीं खुलता, वो मना कर देते हैं कश्टुमर को, कि भाई कहीं और ले जाओ, ये हैं निज्जैक नहीं हमा आरे पास, वो भाना मार देते हैं, असल में बात ही होती है, इसको खोलते खोलते डिस्प्ले टूटने का रिस्क होता है, फिलाल इसकी डिस्प्ले नहीं टूटी हुई है, खाली उपर गिलास चटका हुआ है, मगर फिर भी हार कोई डरता है, इसको खोलने के लिए दोस्तो वीडियो को सेट को खोलना इजी तरीका से वीडियो को लाश्ट देखना डिस्प्ले हम बचा के रखेंगे इसकी डिस्प्ले नहीं तूटने देंगे चिंता मत करना तो आप उस पर कुछ न कुछ साइन मार कर फिर छोड़िएगा सेट उससे पहले आप फोन मत छोड़ना क्योंकि बैटरी ओरिजिनल है ठीक दोस्तों किसी का भी इमान डगमा का सकता है इसको देखके क्योंकि यह बैटरी फिर उसकी सेल हो जाएगी 1000 रुपे में अराम से और तो 200 रुपे वाली बैटरी आपके में डाल देगा बहुत से ऐसे जिनके जिन लोगों को काम नहीं करना ना उल्टा तरीके से पैसा कमाना है वो करते भी हैं इस काम को कहीं ना दें दोस्तों बैटरी पर अपनी परसाइन मार लें और सिम मेमरी कार्ड ये कभी न छोड़े आपकी सेफ्टी करवाना मेरा में काम है अधिकर दोस्तों बिना किसी नुक्सान के हमने इसे खोल लिया है कोई नुक्सान हमारा यहां पर नहीं हुआ है ज़ा Ł Cash, यहींट र्जिस्टंस टेप होती है कि दोस यह टेप लगानी आपको कहां लगानी है माईक के उपर यहां पर एक माईक होता चोटा ठीक, इस माईक के उपर आप लपेड दीजिए इस टेप को और याद करके लपेड दें न दोस्तों इसके बिना आप काम मा ना करे ज्यादा अचीह वरन्हा कि ख़राब हो जाएगा और माईक ख़राब हो जाते है तो तो फिर कस्टुमर का नुक्सान होता है और हमें नुक्सान नहीं करना काम अच्छा करके दिनाम को इसको लगाएंगे तो फिर हीट माइक तक नहीं पहुचेगी ठीक है दोस्तों बस यह कोशी करने माइक तक हमारी हीट ना जाए तो माइक ठीक ही रहेगा फिर वो फिर आप निकाल भी SMD अब दोस्तों एक जो गलती अक्सर मोबाइल रिपेरिंग शुप वाले करते हैं या तो जानबूच के करते हैं या फिर गलती से करते हैं उन्हें इस चीज की नौलिज नहीं होती कि जो charging jack होता है इसकी पिनो को result भी किया जाता भाइ लगाने से पहले क्योंकि मैं आकसर जब mobile repairing करता है तो मेरे पास कोई सेट आता है तो मैं देखता हksi करना पड़ता है कशमा इसकी पिनोक औरने रिसोल्ब कि इससे के उतार सोल्डिंग बढ़े अच्छी होती है मतलब करने वाली हो जाते हैं तोस्टोस को पास करने लग जाते हैं तोसके सब्सक्राब करने लग जाते हैं के व्हुम्हेद को शेए पहले इस पेस्ट लगा लेजी यह वाला पेस्ट लगा रहा हूं अब मैं वहाले का यूज नहीं करोंगा इस वाले का यूज बिलकुल नहीं करोंगıldने ठीक है अब इसका यूज करना आप जैक लगाने के लिए नहीं तो वो पेश्ट अगर लगा देते हो आप वो टीवी रिपेर वाला तो फिर उससे क्या होता है शोटिंग हो जाती है जैक के अंदर यह नॉर्मल वाला पेश्ट जो होता है यह लगाई इससे पिने अपस में शोट नहीं होंगे बिलकुल भी कि इसके सारी पिन अलग-अलग है अब मैं इसको चार्जिंग करके दिखा देता हूं आपको यह इसकी टेप है न दोस्तों अभी आप हटा सकते हो इससे क्या होता है कि हमारा माइक सेफ रहता है है न कभी कभी क्या होता न कई बार कई मोबाइल रिपेरिंग शोप वाले ऐसे करते हैं कि माइक अगर उनसे खराब हो जाता है जल जाता है उसके सेफटी अगर नहीं रखते हैं और वह खराब हो जाता है तो फिर कस्टमर को बोलते हैं कि आपका माइक भी खराब है माइक भी चेंज होगा उसके भी पैसे लगें तो ऐसी ऐसी प्रोलम जिन भाई के साथ कभी आई हो तो कमेट करके जुरूर बता है होता ऐसा एक सर पर बहुत सारे बंदे होता है जिने मूबाइल लिपेरिंग ठीक से आते हैं वो कभी गलत करते ही नहीं इसका बोर्ड लगा कि दोस्तों मैं आपको चार्जिंग चेक करा जाता हूँ इसके मिनट में चार्जर लगाता हूँ इसमें ओरिजिनल चार्जिंग लगाया दोस्तों हमने अब देख सकते हैं अभी इसके चार्जिंग जब ओके मानेंगे हम जब इसका हरासा बैटरी का निशान बनके आ जाएगा आ चुका है दोस्तों अब इसका मतलब है कि अभी इसमें कोई प्रोलम नहीं किसी एक भी ट्रैक में अगर एक भी ट्रैक में प्रोलम आएगी तो यह निशान निशान नहीं आएगा खाली वह बिजली का निशान बनके आता रहेगा जो शुरू में आ रहा था ठीक है दोस् झाल